राची लोग सभा सीट से आज कुल छह प्रत्यासियों ने अपना नामांगन दाखिल किया। इसमें इंडिया गटवंधन की प्रत्यासी यशस्विनी सहाई, AIMIM पाटी के अर्सद अयू, भागिदारी पाटी के शाम बिहारी, बहुजन मुक्ती पाटी के विनोदोराओं, बहुजन समाज पाटी के मनोज महतों और निर्दलिये से एक प्रत्यासी ने अपना पर्चा भरा है। पतादे कि नामांगन की आखरिती थी है आज। इंडिया अगर बंधन, राजी लोकसभा की प्रत्यासी यशस्विनी सहाई ने सोमवार को निर्वाचन कार्याले में अपना नामांगन पर्चा दाखिल किया। उनके साथ राजसभा सांसद महुआ माजी और उनके पिता सुबोत कन सहाई मवजूद थे। यशस्विनी सहाई ने नामांगन दाखिल करने से पहले शहर भर के धर्मस्थल सही दिस्थलों दरगाओं पर पूजा अर्चना की और अपनी जीत की काम ना की। इसके अलावब भारी संख्या में समर्थकों और ढोल लगाडों के साथ नामांगन करने निर्वाचिन कार्याले राज़ी पहुँची नामांगन के बाद उन्होंने कहा कि मैं देश में कई ऐसे ज्वलंत मुद्दे हैं जिसके बिनाह पर आम जनों से वोट की अपील मेरे उपर बड़े बुजुर्गों का आश्रवाद है और मैं राची लोकसभासीट से जीट का पर्चम लहराओंगी वैसे भी बहुत सारे कदम उठाने की जरुगा है मैं विमन राच पे काफी काम कर चुकी हूँ और यहां की जितनी भी महिलाओं से मैंने बात भी की है वो अपने आपको सुरक्षिट नहीं महसूस करते हैं जिन भी महिलाओं से मैं मिली हूँ पूची हूँ कि कैसा आपको लगता है तो वो सुरक्षित बिल्कुल भी नहीं है तो कहीं न कहीं आपको महिलाओं को भी ऐसे इंपावर्मेंट देने की जरुवत है AIMIM पाटी के अरसा दयूब ने बहुत साधे ढंग से अपना नामांकन किया आज राजे में जहां राजे सरकार रस्टाचारों को मदद कर रही है वहीं केंद सरकार में भाजबा सिर्फ हिंदू मुसलिम पर अपना बयान दे रही है यहां का गांडे उप्चुनाओं से इंतकाब अंसारी जी उप्चुनाओं लड़ रहे हैं मैं राजे से लोकसभा का दुजार चोबिस का भी नामनेशन करके मैं दो सेट पे आ रहा हूँ और मैं यहीं कहूंगा जनता से राजे जिला का जनता को मैं सलाम करता हूं हिंदू मुस्लिम सी किसाई और आप लोगों को भी मिडिया वाले आप लोग देखिए आज भी ज्हार्खन कुन मंतरिया पचीस कोड़ पकड़ा गिया कहीं 302 कोड़ पकड़ा रहा है तो पूरे भारत में ते जड़ी चल रहा है हिंदू मुसल्मान का औ उसका भी मिडिया और उसका जलते हैं अगनी पीर को चार साल में रिटायर होता है और उनको दस साल मैं फिर 15 साल लड़ जाभा रहा है उनको रधार कर जाना चाहिए ह। और एक पार्टी राष्टिया है, उसको भी लोग कहता है, बच्चा है, कोई पपू बोलता है, कोई अपू बोलता है, आप किर्केटी सोसियन में देखिए, गिरी मंतरी का बेटा अध्याच है, वहाँ तेंदुलकर जी को रहना चाहिए, तो बताइए देश में क्या हो रहा ह है, देखिए, लोग तंद्र है, हिंदु मुस्लिम से की जाई, पच्चेस साल के बाद, हर आदमी चुनाव लड़ सकता है, एक ही आदमी जीतेगा, जिसकी भाग चमकेगा, टाइगर जर्राम मा तो गिरीडी से, अज जनता जहार करने जाग चुकी है, राची देविंदर म जनता तो, और मैं भी हूँ, हम भी अंदलकारी राची में रहे हैं, मेरा में नकों मुकदमा चला है, मैं एक ची बताता हूं आप लोग को, साची ना जहाग केस, सीबू सरें सुरज मंडल, जिस समय साची ना केस के हत्या हुआ था, उसका केस का मैं गवा था, आज हम लोग जैसा लोग को कदर नहीं जारकन पे, हम लोग ने कुर्बाने दिया जारकन निताओं के लिए, पर जारकन निता सिर्फ पाइसा पे पिक जा रहा है, और जारकन अलग हुआ, आज अलग नहीं, आज गुलाम हुआ है, यहां का सरकार से, और जनता आप जाग चुके है, मांगा टिकड हैदराबास से एक, एक अरोंगाबास से और एक किसन गन से, तीनों जगाए कांगरेस प्रतियासी दे दिया, और इंडिया, एंडिये, जनता उप चुकी है मांगाई से, भिरुजगारी से, एदम रुजगार नहीं मिल रहा है, लोग के चावल नहीं मिल रहा देखिए, मिडिया भाई, हम बहुत बड़ी बात बताने जा रहे हैं, आपने देखा, एक राष्ट्य पार्टी भाजपा का चनामनेशन के दिन, उत्राखंड का सीम आया था, काई को कमांडो था, तीस को कमांडो था, बताइए, और अभी हम पेपर पढ़ें, देखें, प जा रहा मेरा देश, ऐसा तो नहीं होना चाहिए, भागिदारी पार्टी केज, शाम बिहारी ने कहा कि आज केज दौर में, जहां सभी पार्टीयां अपनी अपनी रोटी सेक रही हैं, जनता के चिंता नहीं कर रही, वहीं हमारी पार्टी अधिवक्ताओं के सहयोग से तया हमावी मौसर में भोटकटवा की बात करते हैं आपको मैं बता दू कि भागीदारी का ये पर्थम लोग सभाचुनाव का ये दौर है हमारी पार्टी 2021 में रइस्टड हुआ और मैं आपको बता दू कि भारत के 12 स्टेट में और इस पार्टी में मैक्सिमम अधिवक्ता लोग ह कि जो ब्लिक के हित में काम नहीं कर पा रहे हैं तो हम लोगों के लगा के कहीं ने कहीं बिध्ययक बनाने में कोई गड़बी है इसलिए हम लोग अधि mosquito लोग इस भागिदारी पार्टी में मैक्सिमम अधिवक्ता हैं जो बिधी का ग्यान रखते हैं और हम लोग भोट काटने के लिए ही, समाज में करांती फैलाने के लिए चुनाव लड़ रहे हैं, आने वाले दिन में समाज के अंदर ये काला कोट जाएगा, तो निश्चितरुम में ग्यान माटेगा, जब तक इस देश के अंतिम पंक्तिम खड़ा बेगती कोई बिधी का ग्यान नहीं होगा, कानुन का ग्यान नहीं होगा, तो असरिफ भोटर बनके रह जाएगा, दारू मुर्गा में बिकता रहेगा, उसका मान समान लुटता रहेगा, जो सत्तताल में, यह होने वाला नहीं है, लतने के एक तरफ बीजेपी है, उसी पर कॉंग्रेस को लिज़ के लिए जनता के भागीदारी के सवाल पर है, और हम जनता के भागीदारी पर आवाज उठावेंगे चुनाव जित के जाने के बाद, ताकि उसके अंदर समाजी व्योस्ता की करांती आ सके, 77 साल में कौन पार्टी क्या किया, यह जनता के सामने, यह अब जनता ही तै करेग कि चुनाव आ रहा है, इस पर हमको कुछ नहीं करना है, स्याम बिहारी परजापती, परत्यासी, भागीदारी पाटी, राची